Welcome to our channel Exam Cluster. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक SSC STENOGRAPHER से जो आपको जॉब मिलता है स्टेनोग्राफर का, उसमें आपको सैलरी कितना मिलेगा। जैसे कि अभी स्टेनोग्राफर का वैकेंसी निकला हुआ है तो आप लोगों को लग रहा होगा कि इसका सैलरी कितना होता है, इन हैंड सैलरी बेसिकली। जो भी आपको नोटिस में मिलेगा वो तो ग्रेड पे में होता है या तो आपका लेवल में होता है, लेकिन in hand salary actual rupees में कितना आपके हैंड में मिलेगा वो आपको उसमें नहीं दिया हुआ होता है। तो मैं आपको अभी वही कैलकुलेट करके बताऊंगा कि कितने तरह के इसमें ग्रेड पे है या लेवल है और आपको सैलरी इन हैंड कितना मिलेगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कितना ग्रेड पे है इसमें। अब देखिए स्टेनोग्राफर में बेसिकली तीन लेवल का जॉब होता है। एक होता है लेवल फोर जो कि चौबीस सौ ग्रेड पे का होता है, उसके बाद लेवल सिक्स होता है जो बयालीस सौ ग्रेड पे, और लेवल सेवन जो छियालीस सौ ग्रेड पे। तो बेसिकली ये लेवल सिक्स और लेवल सेवन आपका होता है ग्रेड सी का, ग्रेड सी स्टेनोग्राफर का, और ये जो आपका लेवल फोर वाला है चौबीस सौ, ये ग्रेड डी का होता है। तो अब हम चलिए एक एक करके सबको देखते हैं कि हर एक लेवल पे कितना पैसा बनता है, मतलब इन हैंड सैलरी कितना होता है। तो सबसे पहले हम लेवल फोर को सिलेक्ट कर लेते हैं। लेवल फोर को जब सिलेक्ट कर लेंगे उसके बाद फिर देखिए सबसे बेसिक स्टार्टिंग होता है पच्चीस हज़ार पाँच सौ, उसके बाद एच आर ए मतलब हाउसिंग रेंटल अलाउंस, उसके बाद हो गया इसमें देखिए एक्स सिटी, वाई सिटी और जेड सिटी क्या क्या होता है ये भी जान लीजिए कि एक्स सिटी हो गया जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हो गया, बैंगलोर, दिल्ली, मुंबई ऐसा। वाई सिटी जो छोटा मोटा शहर होता है, मतलब छोटा मोटा नहीं बट सिटी कैपिटल्स होता है जैसे कि रांची, पटना, ये सब हो गया। उसके बाद आता है आपका जेड सिटी जो छोटा मोटा जो और शहर होता है लोकल टाउन्स, उसको जेड सिटी में काउंट करते हैं। तो बेसिकली जो स्टेनोग्राफर का जॉब होता है वो एक्स सिटी या वाई सिटी तक ही लिमिटेड होता है, जेड सिटी रेयरली मिलता है। तो इसीलिए हम इसमें एक्स सिटी और वाई सिटी लेकर ही चलते हैं। तो सबसे पहले हम एक्स सिटी लेकर चलते हैं, एक्स सिटी कर लेते हैं। और ये है आपका ट्रैवलिंग अलाउंस। तो बेसिकली अगर हायर टीपीटीएस सिटीज़ हो गया, अगर आपका जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हो गया वगैरह उसमें, अब देखिए जो आपका एक्स सिटीज़ हो गया उसमें आपका हायर टीपीटीएस सिटीज़ में आता है, तो इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद हम कैलकुलेट करते हैं। जैसे ही कैलकुलेट पे क्लिक किया फिर नीचे आपका सैलरी आ जाएगा कि टोटल आपका कितना सैलरी बन रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि लेवल फोर जो कि ग्रेड डी वाला है, ग्रेड डी में अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आपका जो बेसिक सैलरी होगा वो होगा forty five thousand eight hundred seventy nine. अब इसमें से आप लगभग टेन परसेंट रफली काट लीजिए पीएफ वगैरह जो कटता है उसके लिए, तो लगभग आप समझिए साढ़े चार हज़ार इसमें कट जाएगा, तो लगभग फोर्टी वन थाउजेंड के अराउंड आपका सैलरी होगा। तो अगर आपका स्टेनोग्राफर ग्रेड डी का पोस्ट में अगर जॉब लगता है तो आपका सैलरी लगभग फोर्टी वन थाउजेंड आपका इन हैंड सैलरी होगा। इन हैंड मतलब आपको पर मंथ उतना आपके अकाउंट में आएगा फोर्टी वन थाउजेंड के अराउंड। अब देखिए ये तो सैलरी का बात हो गया, अब आप लोगों को एग्जाम भी क्वालिफाई करना पड़ेगा इसके लिए। तो अगर आप लोगों को SSC STENOGRAPHER का टेस्ट सीरीज चाहिए जिससे आप अपना प्रिपरेशन को इम्प्रूव कर सको, तो आप हम लोगों का टेस्ट सीरीज जरूर यूज़ करके देखिएगा। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, और अगर आप चाहो तो डायरेक्ट प्ले स्टोर से हमारा ऐप Exam Cluster डाउनलोड करके भी ले सकते हो। हमारे टेस्ट सीरीज में आपको बहुत ही अच्छे अच्छे टेस्ट सीरीज मिलेंगे, मॉक्स मिलेंगे जो कि बहुत ही अपग्रेडेड है और अच्छे क्वालिटी के हैं। तो आपका होगा कि श्योर इससे आपको बहुत प्रॉफिट होगा, आपका जो मार्क्स होगा SSC STENOGRAPHER का वो बहुत ही अच्छा इसमें इंक्रीज होगा अगर आप हमारे मॉक से प्रैक्टिस करते हो तो। तो इसे एक बार जरूर ट्राई करके देखिएगा।
ये तो आप लोगों ने देखा लेवल फोर का जो था ये आपका एक्स सिटी का था। अब हम लोग देखते हैं कि अगर आपका वाई सिटी में हो जाता है, मतलब मेट्रोपॉलिटन सिटी नहीं, उसे छोटा सिटी में अगर होता है तब आपका कितना सैलरी बनेगा। ये भी हायर टीपीटीएस सिटीज़ में कैलकुलेट होता है। अब इस पर कैलकुलेट करते हैं। अब देखिए कितना आता है। अब देखिए जो सैलरी आया वो है आपका forty three thousand five hundred eighty four, ज़्यादा रिड्यूस नहीं हुआ, टू थाउजेंड का राउंड रिड्यूस हुआ। तो इसमें भी आप टेन परसेंट रिड्यूस कर लीजिए, और तो टेन परसेंट अगर आप इसमें रिड्यूस कीजिएगा तो लगभग आपका फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास आपका रिड्यूस होगा, तो लगभग थर्टी नाइन थाउजेंड के आसपास आपका सैलरी बनेगा। तो अगर आपका वाई सिटी में पोस्टिंग होता है SSC stenographer ग्रेड डी में, तो आपका जो सैलरी बनेगा वो लगभग थर्टी नाइन थाउजेंड पर मंथ के अराउंड बनेगा, जो कि आपके अकाउंट में आपको मिलेगा। अब चलिए, अब हम लोगों ने लेवल फोर देख लिया, अब हम देखते हैं लेवल सिक्स। लेवल सिक्स है फोर्टी टू हंड्रेड ग्रेड पे वाला जॉब, तो इसमें हम देखते हैं कि कितना सैलरी बनता है इन हैंड। अब देखिए इसमें भी हम सिलेक्ट कर लेते हैं बेसिक पे आपका इतना। उसके बाद सबसे पहले लेके चलते हैं एक्स सिटी। एक्स सिटी में कितना होगा, इसमें भी हायर टीपीटीएस सिटीज़ का होगा कैलकुलेट करें। अब हम कैलकुलेट करके देखते हैं। अब जब हम लोग कैलकुलेट करेंगे इसमें, तो इसमें भी आपको सारा कुछ यहाँ दिख रहा होगा और यहाँ पे आपको फाइनल सैलरी दिख रहा होगा sixty one thousand eight hundred eighteen rupees. ये आपका बेसिक सैलरी है। तो इसमें से आप दस परसेंट रिड्यूस कर लीजिए तो लगभग आपका छः हज़ार रुपया होगा, तो लगभग फिफ्टी फाइव से fifty six thousand, fifty six thousand आपका नेट सैलरी आपके अकाउंट में आएगा। तो अगर आपका ग्रेड सी में अगर हो जाता है फोर्टी टू हंड्रेड ग्रेड पे वाला में, तो आपका सैलरी जो होगा एक सिटी में अगर आपका पोस्टिंग होता है किसी मेट्रोपॉलिटन सिटी में, तो लगभग आपका fifty six thousand rupees per month आपका सैलरी आपको पर मंथ मिलेगा। ये तो हम लोगों ने देखा एक्स सिटी का। अब देखते हैं वाई सिटी में अगर आपका पोस्टिंग होता है तब आपका सैलरी कितना बनेगा। अगर आपका वाई सिटी में पोस्टिंग होता है तो आपका जो सैलरी बनेगा वो लगभग fifty eight thousand six hundred thirty two rupees के अराउंड बनेगा। और इसमें भी आपका लगभग दस परसेंट आपको रिड्यूस कर लेना है, तो लगभग ये आपका छः हज़ार इसमें रिड्यूस कर दीजिए तो फिफ्टी टू से fifty three thousand, fifty two से फिफ्टी थ्री थाउजेंड का अराउंड आपका जो नेट सैलरी होगा वो आपके अकाउंट में आएगा, मतलब इतना आपको पर मंथ सैलरी मिलेगा इन हैंड। ये तो आप लोगों ने देख लिया लेवल सिक्स का। अब देखिए लेवल सेवन का जो सबसे टॉप पोस्ट है SSC stenographer का, जो ग्रेड पे फोर्टी सिक्स हंड्रेड का है, इसमें क्या है, इसमें कितना सैलरी बनता है। तो इसमें हम लोगों ने बेसिक पे सिलेक्ट कर लिया। अब सबसे पहले देखते हैं इसका एक्स वाई सिटी देखते हैं इसमें, तो जो सैलरी बनता है वो है आपका seventy three thousand seventy two rupees, यानी कि सेवेंटी थ्री थाउजेंड का अराउंड आपका सैलरी बन रहा है पर मंथ। अब इसमें भी अगर आप रिड्यूस कर लो टेन परसेंट तो आपका कितना हो जाएगा, मतलब सिक्सटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ आपको पर मंथ आपके अकाउंट में आपको मिलेगा, अगर आपका पे लेवल सेवन के हिसाब से अगर आपको जॉब मिलता है तो। अगर पे लेवल सेवन का पोस्ट अगर आपको मिलता है तो सिक्सटी सिक्स थाउजेंड के अराउंड आपका पर मंथ सैलरी होगा वाई सिटी में। अभी एक्स सिटी का हम लोग देखते हैं। अब देखिए एक्स सिटी का अगर हम लोग देखें तो उसमें हो जाएगा आपका, अगर एक्स सिटी में आपका आपका होता है पोस्टिंग तो आपका जो नेट सैलरी होगा वो होगा सेवेंटी सेवन थाउजेंड, लेकिन Seventy seven thousand net salary है। फिर इसमें भी दस परसेंट आप रिड्यूस कर दीजिए लगभग, यानी कि आठ हज़ार रुपये के हिसाब से, यानी कि सिक्सटी नाइन थाउजेंड, यानी कि सिक्सटी नाइन थाउजेंड के अराउंड आपको पर मंथ इसमें सैलरी मिलेगा। तो ये होगा अगर आपका एक्स सिटी में अगर पोस्टिंग हो जाता है तब आपको सिक्सटी नाइन थाउजेंड के अराउंड आपका सैलरी बनेगा SSC stenographer टॉप पोस्ट में। तो आप लोगों ने ये सारा कुछ देख लिया कि इसमें कौन कौन सा सैलरी है, कितना कितना सैलरी है, तो इससे आपको समझ में आ गया होगा। अगर सैलरी से रिलेटेड कोई भी अगर आप लोगों को डाउट हो तो आप लोग कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं हमसे।